नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So दोस्तों आज हमने देखा था कि मार्केट पे एक सेलिंग हमें देखने को मिली है। तो गाइस ये सेलिंग आपकी और नीचे जा सकती है, दस हज़ार का निफ्टी का लेवल को होल्ड कर चुकी है, बट हो सकता है शायद कल वो उसे ब्रेक कर दे और नीचे चले जाए, तो वो चार्ट्स में जाके एनालिसिस करेंगे और आप लोगों को लेवल्स Telegram Channel पे प्रोवाइड हो जाएंगे। कल मार्केट में किस तरीके से ट्रेड लेना है, कौन से STOCKS में ध्यान देना है, उसके बारे में बात करेंगे। तो इलेवेंथ ऑफ जून यानी कि कल के लिए ये पांच STOCKS में लेकर आया हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज और ये पांच STOCKS हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे Telegram Channel पे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको लाइव सपोर्ट प्रोवाइड होता है, लाइव मार्केट पे आप लोगों को यहाँ पर एक दो कॉल्स प्रोवाइड होती हैं जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आज के दिन हमने प्रोवाइड नहीं करवाया था, मैंने कल वीडियो भी अपलोड नहीं करी थी क्योंकि आज की मार्केट पे मुझे अभी स्टेबल नहीं थी, मुझे नहीं पता था कि मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, तो आज के दिन हमने सिर्फ वॉच करा उसे। और अब हमें एक डिसीजन मिल चुका है मार्केट में किस तरीके से ट्रेड लेना है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जो मेरा फर्स्ट अंडरस्कोर इन्वेस्टमेंट का है एट द रेट। यहाँ पर आप लोगों को लर्निंग भी प्रोवाइड होती है, सैटरडे संडे आप लोगों के डाउट्स को क्लियर करा जाता है और आपकी सारी बातें यहाँ पर भी सुनी जाती है। सो यहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। पहला स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं तो पहला स्टॉक है गाइस बालकृष्ण इंडस्ट्रीज। शॉर्ट करने की सलाह है, अराउंड वन टू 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 के नीचे आपको शॉर्ट करना है। टारगेट आपका होगा one two one four, one two zero five का। stop loss आपको वन टू थ्री वन का मेंटेन करके चलना है। GNFC बाय करना है अबव one fifty three, one fifty five, one fifty nine तक के टारगेट्स आपको मिल सकते हैं गाइस। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सी क्वेरीज आ रही थी कि हमें फर्स्ट टारगेट के लिए वेट करना चाहिए या सेकंड टारगेट तक के लिए भी वेट करना चाहिए। सो गाइस ये जो दो टारगेट आपको दिए जा रहे हैं, ये दो टारगेट इन द सेंस एक रेंज है, यानी कि अगर आपको 155 से 159 के बीच में मिलता है आप एग्जिट कर जाइए। ये नहीं है कि आपको 159 तक का ही होल्ड करना पड़ेगा सेकंड टारगेट के लिए। इसके बीच में मिले या 155 पे ही मिले तो आप अपनी पोजीशन को एग्जिट करना शुरू कर दीजिए, या फिर फर्स्ट टारगेट पर अपनी क्वांटिटी को आधा कर दीजिए एग्जिट करके, और फिर सेकंड टारगेट के आसपास मिलता है तो अपनी पूरी क्वांटिटी को एग्जिट करिएगा। एस बी आई 184 के नीचे शॉर्ट करना है, 181, 178 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एस बी आई के अंदर RELIANCE भी शॉर्ट है, बिलो 1534, 1528, 1521 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss हमें 1541 का मेंटेन करके चलना है। McDOWELL बाय करने की सलाह दी जाएगी, 610 के ऊपर बाय करना है, 615, 621 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss इसको 604 का मेंटेन करके चलना होगा। एक OPTION STRATEGY आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं, ये सेल में है, आप देख सकते हैं bank nifty का 11th June 21,800 का जो कॉल ऑप्शन है वो अभी 48 पे चल रहा है। उसे आपको शॉर्ट करके चलना है intraday के लिए। जो मेरे कल के टारगेट्स है, या अगर आप थर्सडे तक भी रुक सकते हैं तो टारगेट जो मेरे हैं वो 30 से लेके 15 तक है। stop loss आपको गाइस 65 का मेंटेन करके चलना है। अगर ये कल गैप अप ओपन होता है bank nifty, प्रोबेबली अगर गैप अप ओपन होता है तो आप देख सकते हैं जो 48 है वो पहुंच के 55 भी पहुंच जाएगा। तो अपना stop loss इंक्रीज करेगा और गैप अप पे भी ये शॉर्ट करके चल सकते हैं, ठीक है। bank nifty एक और चीज़ है, ये दोनों को आपको साथ में करके चलना है, एक मत लीजिएगा। bank nifty को 11 जून को 19,500 की पुट को शॉर्ट करके चलना है जो कि 64 पे है। 45 से 25 तक का टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो दोनों शॉर्ट पे है, बाय करने के बारे में मत सोचिएगा इन दोनों को। ओके, तो हम लोग बढ़ते हैं चार्ट्स की तरफ। चार्ट्स पे सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ निफ्टी का, ठीक है। सो हम लोग सबसे पहले निफ्टी का चार्ट देखते हैं। निफ्टी का चार्ट हमें यहाँ पर क्या बता रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिएगा, ये मल्टीपल जो लाइंस आप देख रहे हैं ये डिमांड और सप्लाई जोन ही है बेसिकली। यहाँ आप देख सकते थे कि हमने देखा कि इस लेवल से जो कि 9870 का लेवल था वहाँ पर एक ब्रेकआउट आया। दूसरी बात, मैं एक लाइन और बनाना चाहूँगा। आप देख रहे हैं ये जो गैप है, ये आपको छोटा सा गैप दिख रहा होगा, ये आया था इलेवेंथ मार्च को। इलेवेंथ मार्च को 10,340 से गिर के ये आ गया था टेन थाउजेंड, 10,000 के लेवल पे। 340 पॉइंट्स की हमने गिरावट देखी थी। तो आप देख सकते थे ये जो गैप था, इस गैप को निफ्टी ने कल के दिन अपना रीटेस्ट करा था। आप देख सकते हैं एट्थ ऑफ जून को यहाँ पर इसे छुआ, एग्जैक्ट हाई मारा और फिर दोबारा नीचे आ गया। गैप को ऊपर तोड़ने में कामयाब नहीं हो पाया। सो प्रोबेबली अब इसके चांसेस क्या हैं, अगर ये यहाँ से कल से दोबारा नीचे गिरना शुरू करता है तो 9900 तक के लेवल्स मुझे लगता है ये दिखा सकता है, जो कि मिनिमम लेवल है। 9950 से लेके 9900 तक के लेवल्स ये आराम से दिखा देगा। सो निफ्टी मेरे लिए शॉर्ट है, कल अगर थोड़ी सी अपमूव मिलती है तो भी मैं शॉर्ट करूंगा निफ्टी को, ठीक है। bank nifty बहुत ज़्यादा वीक है निफ्टी के मुकाबले, देखिएगा बहुत बढ़िया ट्रेड है इस पर, आपको कैसे पता चलेगा आप यहाँ देखिएगा। ये देखिएगा, ये मल्टीपल रेड कलर की ब्लैक कलर की लाइंस दिख रही है, मैंने कब से बना रखी है, जब से मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। आपको पता है ये लेवल डिमांड और सप्लाई का जोन है हमें। अब आप देखिएगा ये रेड लाइन क्या डोनेट कर रही है, रेड लाइन बता रही है कि यहाँ पर सप्लाई आ जाता है। सप्लाई मतलब यहाँ पर जब भी शेयर आता है तो एक सेलिंग देखने को मिल जाती है। अब आप देखिएगा यहाँ पर सेलिंग देखने को मिली इस लेवल पे, इस लेवल पे सेलिंग देखने को मिली, इस लेवल पे ऊपर गया पर ऊपर ब्रेक नहीं करा, रेड कैंडल से ब्रेक करा, ग्रीन कैंडल से ब्रेक नहीं करा, तो ये फॉल्स ब्रेकआउट था, ठीक है। दोबारा नीचे आ गया और अब दोबारा यहाँ पर इसने ब्रेक करा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोबारा रेड कैंडल पे ब्रेक करा एट्थ ऑफ जून को और दोबारा नीचे आ गया आज। और आप देख सकते थे ये रेंज जो देख रहे हो, मैं आपको ये रेंज बना के दिखाता हूँ।
ये देखिए, ये जो रेंज थी इस रेंज के अंदर ये दोबारा ट्रेड करना शुरू कर चुका है। रेंज के ऊपर जाता था, रेड कैंडल बनाता था, फॉल्स ब्रेकआउट आ जाता, एग्जैक्ट वही यहाँ पर भी हुआ था। सो अब आप देख सकते हैं दोबारा रेंज के अंदर आ चुका है। तो पहला टारगेट मैं लेकर चलूंगा 20,500 और लास्ट टारगेट होगा 20,100 का, जो कि मुझे लगता है कि कल परसों के अंदर अंदर दिखा सकता है। कोई भी गैप अप आता है 21,000 के आसपास शॉर्ट करिए और मुझे गारंटी है कि यहाँ से नीचे जा सकता है। अगर ये ऊपर भी बढ़ना शुरू करता है तो जो मैंने आपको ऑप्शन ट्रेड दिया वो भी फायदा देकर जाएगा, नीचे भी आता है तो भी आपको फायदा देगा। एक्सपायरी तक आपको ये दोनों चीजें सबसे ज्यादा फायदा देकर जाएंगी, ठीक है। स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं तो मैं RELIANCE की तरफ जाता हूं सबसे पहले। अब आप RELIANCE पे देखिएगा कि RELIANCE का शेयर मुझे क्या बता रहा है, ठीक है। RELIANCE के शेयर पे मैं ये सारी ड्राइंग्स जो हैं वो मैं एक बार हटा देता हूँ। या RELIANCE का शेयर मुझे बेसिकली बस इतनी चीज़ बता रहा है कि 1600 रुपये का जो लेवल है भाई वो तोड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आप देख रहे हैं यहाँ पे नवंबर पे जो 2019 नवंबर पे ये लेवल पे आया था, नहीं ब्रेक करा, फिर एक राउंडिंग बॉटम बना के ऊपर गया और दिसंबर पे एक महीना लगा दिया तब जाके ब्रेक नहीं करा। फिर हमने देखा नीचे से हल्का हल्का एक राउंडिंग बॉटम है ना, देख रहे हो बॉटम है, हल्का सा ऊपर की तरफ शिफ्ट होता है। और फिर हमने देखा एक महीने बाद, एग्जैक्ट एक महीने बाद दोबारा यहाँ पर आया, फिर नहीं ब्रेक कर पाया और एक शार्प फॉल आई। शार्प फॉल आने के बाद ऊपर गया, यहाँ पर हमने देखा एक इन्वर्टेड हैमर था, बियरिश हैमर, नीचे आया, एक राउंडिंग बॉटम दोबारा बनाया और यहाँ पर हमने देखा फिर ब्रेक नहीं कर पाया। ब्रेक करा, रेड कैंडल के साथ ब्रेक करा, फॉल्स ब्रेकआउट था, दोबारा नीचे आ गया। तो मैं एक्सपेक्टेड टारगेट लेकर चल रहा हूँ कि ये 1500 तक तो बेसिकली आराम से जा सकता है, जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो इसको शॉर्ट करके चल सकते हैं, ठीक है। GNFC की बात करते हैं। GNFC पे आप देख सकते हैं मैंने टॉप से लेके बॉटम तक एक फिबोनाची बनाया है। बॉटम से इसने रिकवरी करी, ध्यान से सुनिएगा, बॉटम था 95 का लेवल, बॉटम से रिकवरी करी, 150 लेवल तक गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया 150, फिर नीचे आया, एक रेंज के अंदर काम करा और रेंज का आज इसने ब्रेकआउट दे दिया। सबसे पहली बात आप जो देख रहे हैं इस लेवल से जो सेलिंग आ रही है ना, ये अपने टॉप और बॉटम का 50% रिट्रेसमेंट लेवल है, यानी कि अपने टॉप और बॉटम का 50% तक कवर करा इसने अप्रैल में, दोबारा नीचे आ गया और ब्रेक ही नहीं कर पा रहा। तो अप्रैल का जो हाई था उसे ब्रेक करके भी ऊपर गया, 50% रिट्रेसमेंट लेवल को ऊपर करके गया, एक चैनल का ब्रेकआउट दिया, एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट दिया। सो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं मिनिमम टारगेट 163 तक के मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि ये दिखा सकता है आज, मतलब कल और बेसिकली परसों दो दिन के अंदर अंदर।
गाइस ये जो STOCKS मैं आप लोगों को देता हूँ, ये बेसिकली जो STOCKS होते हैं वो intraday के लिए होते हैं या फिर बेसिकली स्विंग होते हैं। अगर कल टारगेट हिट नहीं करता तो बेसिकली परसों ज़रूर करेगा। आपको मैंने बाटा इंडिया दिया था, बाटा इंडिया पे आप टारगेट्स देखिए, मैंने आपको अजंता फार्मा दिया था 1450 पे 1500 का टारगेट था, आप जाके देखिएगा। वॉकहार्ट फार्मा दिया था, वो आपको दिया था 256 पे, 280 का टारगेट बोला था, 277 का हाई था। आपको ये सारी चीज़ें मिली थी, हमारे क्लाइंट्स ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा, उसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाने वाला हूँ, कौन से पैटर्न को देख के मैंने वो आपको STOCKS आइडेंटिफाई करे हैं, लोगों को लाख लाख रुपए का फायदा हुआ है, तो मैं आप लोगों को वो स्क्रीनशॉट्स भी शेयर करूंगा अगली वीडियो पे और आपको पता चलेगा, या फिर मैंने टेलीग्राम पे ऑलरेडी शेयर कर रखा है तो आप जाके वहाँ वॉच कर सकते हैं। तो ये है हमारी कॉल से, अगर आज नहीं हिट करेंगे तो पर्टिकुलरली परसों ज़रूर हिट करेंगे टारगेट पे, तो वॉच करके चलेगा। बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज क्या बता रही है भाई मुझे? बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ और दोबारा उस लेवल पे आ चुकी है तो ही मैं आपको बता रहा हूँ। आपको मैं दिखा देता हूँ बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज, जब ये वाली रेड कैंडल आप देख रहे हैं ना, ये रेड कलर की कैंडल जो थी, ये सॉरी ग्रीन कलर की कैंडल 2 जून को यहाँ पर मैंने बोला था शॉर्ट करने की सलाह है, क्योंकि ये जो इसने पैटर्न बनाया है इसने एक बियरिश बैट पैटर्न था और यहाँ से गिरावट आ सकती थी, दोबारा ऊपर गया, सेलिंग आई और दोबारा नीचे आ गया। अब आप लोग देख रहे हो कि आपको एक सिमिलैरिटी मिल रही होगी, एसबीआई पे आपको सिमिलैरिटी जो मैंने बनाया उस पे आपको क्या मिला, RELIANCE पे, कि RELIANCE पे जो एक ब्रेकआउट लेवल था, एक रेजिस्टेंस था, उसके ऊपर कैंडल बनाता था 8 जून को, दोबारा नीचे आ गया। फॉल्स ब्रेकआउट हमने RELIANCE पे देखा, निफ्टी पे सेम देखा, bank nifty पे सेम देखा, सारे STOCKS जो मैं आपको अभी रिकमेंड कर रहा हूँ सेम बता रहे हैं कि ब्रेकआउट वाले टाइम पे STOCKS थे और 8 जून को फॉल्स ब्रेकआउट देखने को मिला। ये इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट यहाँ से एक डाउनवर्ड की ओर जा रही है और यहाँ से एक डाउनवर्ड आ सकता है। क्या करना है ये देख सकते हैं, एक लाइन बनाई, लाइन को ब्रेक कर चुका है, शॉर्ट करिए, पहला टारगेट मुझे लगता है कि ग्यारह सौ रुपये का आराम से दिखा देगा। सो बढ़िया है, इसको भी आप जाके वॉच कर सकते हैं। आखिरी स्टॉक MCDOWELL यानी कि यूनाइटेड स्पिरिट्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इससे एक स्ट्रॉन्ग अपमूव दिखाई। हम देखते थे ये जो 50% का रिट्रेसमेंट लेवल है, यहाँ ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, आप देख सकते थे यहाँ होल्ड करा जो कि इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस था। अ, एक सेकेंड, यहाँ मैसेजेस आ रहे हैं, मैं इसे हटा देता हूँ। या सो अब आप देख सकते हैं ये 61% का रिट्रेसमेंट लेवल है जो कि नाइन फिफ्टी, सिक्स फिफ्टीन का है। इसे ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर बंद हुआ है, तो मुझे लगता है 615 का एक बार टारगेट दोबारा दिखा सकता है, बट अगर इसके ऊपर 2 दिन क्लोज कर जाए तो 660 तक के भी टारगेट्स आपको यूनाइटेड स्पिरिट्स दिखा सकता है। So wait and watch, wait करते हैं, कल टारगेट हिट नहीं होते हैं तो परसों डेफिनेटली होंगे, होल्ड करके चल सकते हैं। सो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो के एनालिसिस को एंड करता हूं। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिए गाइस। एम रखते हैं 1000 लाइक्स का, जैसे ही लाइक्स आते हैं मैं आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूंगा एक पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी के ऊपर जिस पे हमें हमारे क्लाइंट्स को इतना ज़्यादा फायदा हो रहा है। सो गाइस, मैं Shivansh Bhasin मिलता हूं आपसे अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।